हेलो एब्रीमन वेलकम टू बैक मैं चैनल नेचल ब्यूटी विद भाबना आज मैं आप सब लोग के साथ में एक पैक शेयर करने वाले हूं यह पैक करवा यह पैक को मैं काफी दो दिन से यूज़ कर रहे हूं तो मुझे काफी अच्छा लगे इस पैक के रिजल्ट तो मैंने सोचा कि मैं आप सब लोग इस साथ में पैक शेयर करूं तो अगर आप बहार जाने वाले हैं फेशल और ब्लीच करवाने के लिए तो आप प्लीस मत जाए अपने स्कीन खराब करने के लिए बहार फेशल और ब्लीच के लिए मत जाएए आप जितना आप अपने होम रहमेडिश पर फेश को ग्लोर शाइनिंग बना सकते हैं यह है कि वह एक दो दिन तक आपके फेश को ग्लोर शाइनिंग बना देंगे पर उसके बाद में जो आप आप यह पैक बना के अपने फेश पर लगाए जब तक हमारे करवाच वताने में अभी दो दिन है तो आप यह फेश पैक अभी से यूज़ करें और देखें इसके रिटर्ड तो आईए देखें कैसे बनाने वाले हो पैक तो देखो फ्रेंड्स मैंने यह ले लिया है कॉफ आप कच्चा ही दूद डालें इसमें और आप मैं डालूंगे इसमें धाई मैंने एक चमच धाई डाल दिया है और फिर डालेंगे हम बेसन एक चमच बेसन और मैं इसमें डाल रहें थोड़ा सा नारील का तेल दो से चार ट्रॉप शहर शहर हमारी स्किन पर हमारी स्किन को शाइनिंग देता है और हमारी स्किन को सौप्ट बनाता है शहर हमारी स्किन को काफी अच्छा काम करता है शहर से हमारी इस फेस पर दार धब्दे नहीं होते हैं और इस स्किन हमारी बहुत ज़्यादा सौप्ट रहती है अब हम इस सब को मिक्स कर लेंगे तो देखो हिए नारा पैक बन के रेडी हो चुका है अब मज़ें पने फेस पर अपलाए करेंगे मैंने अपने फेस पर कुछ अपलाई करेंगे अगर आप अपने फेस पर आपने कुछ लगाया हो तो अपना फेस बाद में इसको लगाए झाल तो इसने पेक कोई भी पेक अगर अपनी फेस पे लगाएं तो उसको पनी नेक पे भी लगाएं ताकि आपको नेक और आपका फेस एक जैसे दिखें आपको मैकप से कवर्ना करना पड़ें हम इसको कुछ बीस मिनट तक रखेंगे फिर उसके बाद में वाश कर लेंगे तो देखोई मैंने वाश कर लिया है अपना फेस तो देख सकते हैं आपको इसके रिजल्ट कितने अमेजिंग है यह फेस को कितना गलो बना देता है एक अगर आपको मेरी जानकर यह पसंद आई हो मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करो शेयर करें कि अगर